राधे किछना राधे किछना दूर नगरी रे बड़ी दूर नगरी केसे आमूरे सांबरियां केसे आमूरे बनवारी तेरी को पुल नगरी रे बड़ी दूर नगरी रे बड़ी दूर नगरी रे बड़ी दूर नगरी वो केसे आमूरे अरे केसे आमूरे सावरिया तेरी गोगुल नगरी बड़ी दूर नगरी जन्ना जली जाओ काना बैल मोरी बाजे अरे जम्ना जली जाओ काना बैल मोरी बाजे बैल मोरी बाजे काना बैल मोरी बाजे चपती चलू तो मेरी सलके गगरी बड़ी दूर नगरी केसे आमूरे सावरिया केसे आमूरे बनवारी तेरी गोगुल नगरी बड़ी दूर नगरी आम बाजे बाजी मेरी बाज़ी बाज परन वा रहर नगरी बाज़ी दूरे बाजय जारू झाए अरे रात में आऊँ तो काना डर मोह लागे अरे रात में आऊँ तो काना तरी मोह लागे अरे तरी मोह लागे काना तरी मोह लागे दिन में आऊँ तो देखे सारी नगरी बड़ी दूद नगरी अरे केसे आमूरे सारी या केसे आमूरे बनवारी तेरी गोगल नगरी बड़ी दूद नगरी यह लोगो आरे बड़ी बड़ी दूद नगर काना तरी मोह लागे आरे बड़ी दूद नगरी अरे बड़ी दुद दूद ऱ्काना तेरी नगरी में काना चोरे बसंद है तेरी नगरी में काना चोरे बसंद है तेरी नगरी में काना चोरे बसंद है लूट ले वेजी मरी लूट ले वेजी मोरी नथ चुन ली बड़ी दूर लगड़ी वो दूर लगड़ी रेका ना दूर लगड़ी ये केसे आऊं रे सावरिया केसे आऊं रे बनवारी तेरी गोहुल नगरी बड़ी दूर नगरी लगड़ी मीरा बाई कावे प्यारा गिर्दर रागुण मीरा बाई कावे प्यारा गिर्दर रागुण और तुमरे दरस बिन तुमरे दरस बिन हो गई मावरी बनी दूर नकरी मीरा बाई का वनना गिर्दर रागुण आ धर बनी तुमरे दर्रा गिर्दर रे दर्दर रागुण तेरी कना दूर लगरी तेसे हामूरे सावर्या तेसे हामूरे बनवारी तेरी गोखुल लगरी तेसे दूर लगरी कि अबें गया हो। कर्दम रिशी ने देवुती की बात मान ली और भगवान की प्राप्ति के लिए भगवान के स्वरूप में पुत्र प्राप्ति के लिए तफश्या करने लगे जैसे आपने अभी भगवान के सामने आपके भी मन में जो वही कामना थी न मैं ज़्याद आप इसको फूरा खुला न गहूंँ, जो कामना थी, वही थी, बेटा हो तो हमारे भी भगवान जैसा हो, इसी कामना से तो ना ना चे, बड़िया बाते हैं, अरे पूत सापूत ही क्यों दन संचे, पूत कापूत ही क्यों दन संचे, आदमी करता है किसके लिए अपने उलाद के लिए अगर उलाद निकम में निकल जाए तो उसे जीनाई दिकार हो जाता है यह ध्यान रखने के बता है दोनों करदम रिशिय और देवुती ने तबश्या करी भगवान पुने प्रकट हुए और कहा क्या चाहते हो देवुती बोली महराज आप जैसा बेटा चाहती हूँ बोले मेरा जैसा तो मैं ही हूँ तुमने मुझे ही मांग लिया बोले हाँ चलो जाओ तुमें मैं तुम्हारे पुतर रूप में आउँगा अब अपने आस्रम को लोड जाओ बड़े यम यम से रेना उसे बहुत ही अध्यात्मभाव से रेना चाहिए अगर वो चाहिए कि मेरी उलाद भगवान की परंबक्त बने बड़ी सुन्दर हो बड़ी गुनक्या हो तो पहले से ही उसे पहले माईने से ही उसे भगवान की पुजापाट में धरमध्यान में रेना चाहिए अगर वो आठ बजे उठेगी तो बेटा दस बजे उठेगा मान के चलो अरे बेटा था रे स्कूल को टाइम वेगियो इम बेटा को कई दोस कने बैसा आपने इस दोस है आपान लाडला पलंग पु नीचे ने उत्रिया और आठ बजे उठता इवास्तियों दस बजे उठेगा ऐसी माता बैन को सुबह मंगला के समय उठ जाना चाहिए भगवान के दर्सन करने चाहिए जाडू लगाना चाहिए किर्तन करना चाहिए श्री क्रिष्ण गोविंद अरे मुरारे हेना थे नारा यणवासु देवा हेना थे नारा यणवासु देवा देनाति नारा यणवासु देवा सिखिष्टि गुवितारे मुरारे देनाति नारा यणवासु देवा सिखिष्टि गुवितारे मुरारे देनाति नारा यणवासु देवा तो निश्चित है मैंने भी मेरी मा की पेट में भागवत की कता सुनी है तबी तो ये अभी याद आ रहे है इसका प्रमान है इसलिए ध्यान रहे माता पिता अगर बढ़िया हो तो संदान भी बेशी ही होगी अरे आम के हमेशा केरिये ही आएगी आम ही आएगा कभी हांगरिया आती है क्या और बंबुल के पेड़ के कभी केरिये लगती है नहीं लगती है दोस किसको दे रहे हो बाल बच्चे को अरे भाबी साओ काम कई करा मा के तो यो लालो अश्योई से अरे भाई साब इननी यो दोस ही बालक को को ने दोस आपनों ही से नो मिना में ध्यान ने राखियो असी कता उन्वाने कटी जाता तो ग्यान मिलतो कि कशान रेणो छावे तो बालक कदी गट्र मस्ती ने करतो जिद्दी लो ने वेतो आप बालक की समय में जिदान यो पेट में हो साथ मा आथ मा मिना मिने आप बेशन की मर्चियां घणिया रोगी इन वास्ते यो बालक जिद्दी लो वेगियो अश्या टेम में मा बेटी ने कोई भी माता बैन हो शिक्षा है यह भागवत आपको हर ग्यान देता है खाली कानी किस्से नहीं है अगर आप वो माता बैन चटे साथ में आठ में और नम्मे महिने में खाने पीणे में ध्यान रखे चर्का कसेला खटा मीटा बासी ने खाए सात्विक भोजन करे लसन प्याज ने खाए देखे वो बेटा आपका कुल का दिपक बन जाएगा हजारों में उसकी चलेगी हजारों लोग उसको मानेंगे यह कपिल देव मुनी की अवतार की कता है और इसलिए वो देवुती माता बड़े यम नियम और सैयम का पालन करती हुई गरबधारन किया और नो महिने पूरे हुए अभी जीत का समय आया दिन के ठीक मत्यान अक्से तृतिया को अक्से तृतिया को कपिल दे भगवान का प्राकट्ट्य हुआ बोलिये स्थी कपिल दे भगवान की यहो इसी अक्षेतृतिया को हमाने साथ परताव जेनती अक्षेतृतिया अक्षेतृतिया को यहन मेवार वीरश रोमनी प्रातेस्मरनीय eंद्वानी सोरज मारणा प्रताव का वी जनम अक्षेतृतिया और कभिल भगवान का अवतार भी अक्सेत पुर्तियक हो भगवान का अलोकिक स्वरूप था बड़े हुए और इधर करदम रिश्य ने का देवी अब तो इच्छा पुरी होगी अब हम जाएं तो ले हाँ अब बनिया अब दोनों मा बेटे रहने लगे मा अपने बेटे में भगवान के लक्षन देखने लगी कफिल देव ने सोचाईए मैं अभी छोटा हूँ और मा को ये एसास हो जाएगा कि मैं भगवान हूँ तो मुझे मा का ममता तो मिलेगी नहीं मुझे तो भगवान समझ लेगी तो वो मुझे प्यार नहीं मिलेगा माया फेलाई और देव उती भूल गई कि ये बगवान है सोचने लगी ये तो मेरा बेटा है पाला पोसा बड़ा किया और जब उनके लक्षन दिके देवताओं ने आकर के कहा नारज जी ने कहा माता देव उती ये कोई साधरन बालक नहीं है आपके जो लड़का जन्मान है पुत्र है ने ये स्वयम त्रिलोकी के नात हैं और इन से जो लाब लेना हो जो ले लेना बोले अच्छा अब तो उनको प्रुण विस्वास होगे है उनके वो बली बेटा था मगर कफिल देव के चरुणों में गिर गई कफिल मुनी बोले कफिल मुनी बोले मा ये क्या कर रही हो उल्टा पानी चड़ा अरे आप मेरी मा हो कुप उत्रों जायते क्वचद अपी कुमाता नब होती बेटा बली कपूत हो सकता है मगर मा कभी कुमाता नहीं होती और आप मुझे प्रणाम कर रहे हो वो लेना बहाने न बनाओं मैं जो प्रणाम कर रही हूँ मैं एक बेटे को प्रणाम नहीं कर रही हूँ मैं त्रिलोकी के नात को प्रणाम कर रही हूँ ताली बजा दीगे हाँ यो थोड़ा समझया करो अर्थ को हाँ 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 उमत करिया करो एक अंतर बेंच्वा वालो एक गाम में गिव मुँँ उदारन देदू गाम बड़ा को देवली गाम हरी का गाम में आयो देवली गाम हरी का गाम में आयो देवली गाम हरी का गाम में आयो उन केरियों मैं और इत्र बेंचने वाला अपनी टोकरी में, अपनी अटेची में केवडाना, मोगराना, गुलाब, चमेली, खस-खस, कई प्रकार के इत्र बढ़िया किम्ती-किम्ती लेके आया, बोले, गाम में फेरी लगाने लगा, अरे इत्र लो इत्र, बढ़िया में सुंदर-सुंदर, बड़े सुगंदित इत्र लाया हूं, गाम के लोग इकटे हो गए, क्या लाये, इत्र लाया, देखां कैसा है बताओ, पेटी खोली, और सबने एक-एक सीशी उठा ली, देख लो और एक-एक सीशी उठा करके ठकन कोला, और एक-एक सीशी को अपनी हतली में उडेल दी, और पीने लगे, अब इत्र को पीने लगे, वो बेचारा देखता रहे गया है, यह क्या कर रहे है, ऐसा इत्र की पेचान पीने से होगी, या, बोलो, सुंदित इत्र, सुगंदित इ और उसके सुगंदित रभी है, और इसको पीने लगे, बिहारी ने यह दोवा बहुत बढ़िया लिकारे, गंदी गंद गुलाब की इत्र दिकावत का ही, अरे ए गंदी इत्र बेंचने वाले, किस जिगे इत्र बेंचने आ गया, करी फुलेल को आचमन, मीटो कहें सराई, करी फुलेल को आचमन, मीटो कहें सराई, अरे तेरे सभी शीशें खाली कर दी, रहानी नहीं बढ़िया बढ़िया, एक नहीं नहीं दिया, सभी शीशें खाली हो गए, कारण, खाली मुँपे कह रहे थे, बढ़िया मढ़िया, मग इत्र तो कड़ाई होगा, सरवन साम, अश्या घ्याम में कोई इत्र बेंचों वालो, कोई घ्यानी पुरुष परोज यहाँ, और घ्यान की बातां उंची सुनावे, तो लोगां के हमेज में आवे, बोले हाँ, ठीक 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 बढ़िया, क्या बढ़िया खाक, समझ में कितना काया, एजुमेंट क्या है, रिजल्ट क्या है, यह चाहिए न, यह जब नहीं मिले, तो फिर ऐसा करने से क्या पाइना, इसलिए, जिस सोदे के जो गराग जा हो, वेसा ही सोदा बेंचना चाहिए, अब यहाँ इत्र की वेल्यू कोई समझते नहीं, और अगर आप यहाँ इ करेंगे, ऐसे पी जाएंगे, तो केने का तत्परी है, देवुती माता समझ गई, और कहा, भगवन, अब आप उच्छ सियासन तक गिरा जाए, मैं आपके चरणों में बेट हूँ, और मेरे कुछ मन की प्रश्ण की संका है, उसका आप निवारन करिए, मुझे संक योग का ग्यान दीजी, कपिल देव ने, कपिल देव संक योग के परवर्तक बने, संक का मतलब होता है संख्या, योग का मतलब होता है जोड, बोले, ये प्रकरती, भगवान की जो स्रष्टी है, कितने तत्पों से बनी है, पहला प्रस्ट, कपिल देव ने कहा मा, ये चोबीस तत्पों से बनी है, चोबीस तत्पों कौन कौन से, पाँच कियानेंद्रिया, पाँच करमेंद्रिया जोड़ते जाना, चार अंते करण, चतुस्च अंते करण, मन चुचित बुद्धिय और रहेंकार, ये चार चीज़े, चार अंते करण, कितने होगे, चवदा ध्यान देना, और पंच महाभूत, और पंच तत्प, पंच तनमात्रा, पंच महाभूत, प्रत्वी, जल, तेज, वायोर, आकास, और पंच तनमात्रा है, गंदर रूप, रस रूप, स्पर्स और सब्द, कितने होगे, दस ये, कितने होगे, चोबिस, पुने सुन, पंच ज्यानेंद्रिया, पंच कर्मेंद्रिया, चार अंते करण, मन बुद्धी, चीतो, रहंकार, और पंच पंच भूत, प्रत्वी जल, तेज, वायो, आकास, और पांच इनी तत्वों की तनमात्रा, जैसे प्रत्वी है तो गंदर, जल है तो रस, तेज है तो रूप, वायो है तो असपर्स, और आकास है तो सब्द, ये इन से उत्वन हो गए, ये दस हो गए, पंच तत्वा और पंच तत्वों की तनमात्रा, ये चोबीस तत्वों का, ये स्रुष्टी, ये स्रुष्टी क्रम है मा, और इसी में वापस समा जाता है, भगवान जब स्रुष्टी को समाप्त करते हैं, तो इन सब को समेट लेते हैं, फिर मा ने पूँचा, बेटा, इस जीवात्मा के लिए बंधन का कारण क्या है, दोसरा प्रश्ण, कभिल मुनी ने कहा मा, बंधन का कारण ही मन है, जितना भी बंधन का कारण है, वो मन है, ये मन इतना चंचल है, दशों इंद्रियों पर राज करता है, मन ही आपको गलत रास्ते ले जाता है मन ही आपका खानपान बिगारता है अरे खाले खाले फीले फीले क्या थोड़ी सी तो है एक गिलास ले ले क्या बोलते हैं उसे ले ले इतनी सी जाम ये मन नहीं नहीं मैं तो अनुष्टान में भागवत में बेटा हूँ हमारी हवेली में कुछ नहीं चलेगा ये मन है मन पे मजबूती कर लो यहां इस परिसर में कोई बीडी तमाकों नहीं खाएगा पिएगा ये मन है अरे कोई नहीं देख रहा ले ले ये मन है मगर फिर फकड़ा जाते है तो ऐसे ऐसी बाते हो जाते है ये मन है मनो जहेती जीतना हो तो मन को जीतो हैने मन उतल उतल हो रहा है कब गुरुजी विस्ञाम दे गड़ी देखने लग रहे हैं साड़े छे बज रही है ये मन है अरे हमें कहीं जाना है दूद निकालना ये मन है नहीं नहीं कुछ नहीं मन नहीं इंद्रियों को बस्मे कर लो ए मा जैसे कच्वा होता है ने काच्वा चारों हाथ पेर से चलता है और किशी ने यूं किया समेट करके अंदर अपनी खोल में गुज जाता है ऐसे ही मन को और इंद्रियों को कंट्रोल करके रको कहीं जाये नहीं यहीं रहे तब जाकर के मन को जीता जाता है तब जाकर के भगवान के पास जाया जाता है और तब ही ग्यान होता है तब ही अपना उद्दार होता है ए मा ये जिवात्मा मा के उधर में नो महीने रहता है बड़ी तकलीप आता है और भगवान से वचन करता है कि मुझे जनम दे दो मैं आपको भूलूंगा नहीं मगर जनम होते ही कि भूल जाता है भगवान कौन होते है जो कुछ भी हूँ जो मैं हूँ कपिल देव ने कहा माता चार जगे का वेराग बड़ा भारी है एक तो अस्पताल में जब आपके नाकान मुँ में नले लगी हुई हो ओपरिसन हो रहा हो और डाक्टर कहता है साब भगवान को याद करो हमारा प्रियास है भगवान बचाएंगे उससे में याद करता है एद्वारी कांदीस मने बचा लीजिए मुह हवियों एक बोरी खांड की प्रशादी कह रहा ये वेराग उससे में आता है हव विया देवली में आया गोडा लोडा विया एक बोरी तो भारी पे अड़ी पच्चा किलो गड़ी फिर पच्ची पे फिर दस पे फिर पांच पे और फिर एक किलो में पांच पालकिया ने जिमत गणों एक वेराग हो दूसरा वेराग माता का घरप में अपन सबने वादा किया हुआ है कि हे भगवान आप मुझे जनम देदो मैं आपका गुणानवाद गाऊंगा गुणाद वाद सुनूंगा यह मैं आपसे वादा करता हूँ अब आप कितना वचन निभा पा रहे हैं मैं तो कोशिश करता हूँ कि मैंने जो वचन दिया मैं भगवान का गुणानवाद गाता रहूँ जगे जगे सुनाता रहूं लोग उसको वो भी सुनने आएंगे तो उनका भी वचन पूरा होगा समझ में आरी मेरी पास है हाँ हमने सबने पृतिग्या कर रखी जो बगवान देख रहे हैं कि तेने मेरे को उस समय तो वादा कियाग महराज मुझे इस नरकुंड से निकाल दो मैं इस जहर में लिप्टा हुआ हूँ नाराइन मुझे जनम दे दो बगवान को हाशी आती है जनम लेके क्या करेगा है जही ठीक है बोले नहीं नहीं महराज अब मैं ऐसे प्रभू को नहीं भूलूँगा फिर दया आती है वादा कर रहा है बोले हाँ जहां भी कता होगी मैं दोड़ा हुआ जाओंगा प्लादुलाल जी के टेप रही है तोटीस है आमली तोने बागिया और मैं आपका लीला चरित्र कता स्रवन करूँगा मगर बगवान देखते हैं कि कितना सुन रहा है मौह माय जाल में पस गया और इधर फिर भी प्रभू को दया आ जाती है प्रसूती पवन का जटका लगता है मा और उस जीवात्मा का जन्म हो जाता है मगर वो जीवात्मा नन्यानों के चक्कर में बगवान की वेश्णिवी माया में पस जाता है और बगवान को भूल जाता है बगवान को भूल जाता है और अंत में नरक्त में चला जाता है फिर पस दाता है अरे मैंने मनुष्य जनम प्राप्त करके मैंने हरी को नहीं भजा भगवान की लिला कता अमरत पान नहीं किया और अंत में मुझे चोरिया सी लाक नरकों में गोता लगाने पड़ते हैं फिर वापस पाप और पुन्य बराबर होता है तब जाकर भगवान मनुश जनम देते हैं फिर वादा करता है फिर भूल जाता है ये भगवान की लिला है इसलिए मां भगवान का भजन सरव परी है कलो केशव किर्टनम कल्यूग में केशव का किर्टनी सरव परी है और फिर मनुश जनम प्राप्त करके मां प्राणी को मन पर मियंद्रन रखते हुए इंद्रियों को वस्मे रखते हुए भगवान का हरी भजन करना चाहिए तबी मानव जीवन लेना सफल होता है और ऐसा विमिन तत्वों की उत्वती के बारे में बताते हुए मन का बंदन बताते हुए नर्कों की और जीव की उत्वती के बारे में बताया फिर भगवान कभिल नेव ने अश्टांग योग की विदी बताई कि भगवान के दर्सन करने जाते समय दर्सन कैसे करने चाहिए मैं बता दूँ आपको समय ज़्यादा हो रहा है मगर सुन लो मंदिर में जाओ न तो भगवान के चेरे पर कभी निगा मत डालो क्या करें सबसे पहले निगाएं हजूर के चरुनों में नकों पर पढ़ने चाहिए फिर गुटनों पर आईए फिर कमर पर आईए फिर वकसस्तल पर आईए फिर डाडी पर गले पर आईए फिर डाडी पर आईए होटों पर आईए नाक पर आईए आँकों पर आईए फिर ललाट पर आईए फिर मुकट पर आईए ऐसे दर्सन करोगे तो आपके मन में पुरन दर्सन की लाल सा जागरत हो जाएगे मानव का सबाव क्या है डारेक्ट चेहरा देखना डारेक्ट चेहरा देखना भगवान को चेहरो पहली देखे नहीं नीचे से चलो इसको अस्टांग योग विधी दर्सन करता है ये बताया और नरेजणा तो मंदिर जावे ने दर्सन करवाने दोग लगे मंदिर के नीचे उत्रियान पूचे बाया आज भगवान कश्य वागो दर्ण करमे लियो अरे पाव जी मैं तो ये तो द्यानी ने राखियो कई दर्सन की दर्सन भगवान का संतांजो ठाकुर्जी ने कई वागो कश्या रंको वागो धारन करायो ये तो मैं द्यान ने राखियो तो फिर क्या दर्सन की दर्सन करो भगवान के मंदिर में जी भर के करो, अश्टांग योग विदी से करो, ऐसे दर्सन का, विदी बताई, फिर मा को कहा मा, अब तुम्हें मैं जा रहा हूँ, और ऐसे भगवान की भक्ति करते हुए, सालोग के स्राश्टी, समीप्य सारुप्य और सायुज्य, ये चार प्रकार की मुक्ति तुम्हें मिल जाती है मा, भगवान की भक्ति करते हुए, और फिर, फिर सो जहे, बिन दू सरोर में जाकर के स्नान करो, ए मा तुम्हारा भी भक्ति करते हुए कल्यान हो जाएगा, और कफिल मुनी मा को प्रणाम करके, गंगा सागर जहां, गंगा करने लगे बोलियेशी कफिल दे बगवान की जै हो ये कफिल उपाड़ भाग्यां इदम ये इदम सुनो तू दितम कफिल मुनेर मात्मयोग गयात भगवत यंग्रदयम सुपर्णम केतम शुच्वाबल लबते बगवत बदार विंदम्मां उन्हेप भगवान के पदार विं कि भक्ति प्राप्त होती है ये सांके योग का भगवान का कपिल अवतार की कथा माता देव होती और करदम रिशी का चरित्र की कथा जो कोई सुनाता है या सुनता है उनकी पुरुण मनो इच्छा पुरुण होती है भगवान उनके पर बड़ी मैति करपा करते हैं और हम इस स था का विस्राम यहीं देते हैं बोले स्रीकपिल देव भग्राने की ज़्यादा समय नहीं है तो पांदस मीट तो उपर नीचे चले ना आप भी तो लेट आते हो चार बजे तक आते हो तो फिर यह सई होगा जल्दी आईए तो फिर अचल्दी हो जाएगा इरास धरण की आई पापी हूँ या कपटी हूँ जेसाबी हूँ तेरा पापी हूँ या कपटी हूँ जेसाबी हूँ तेरा हूँ गर्मार छोड़ी कर में जीवन में अकेला हूँ दुखता मारा हूँ में मेरे दुखड मिता देना अब तक जो निभाया है आगे भी निभा देना गुरु देव दया करके मुझी को अपना लेना में सब का सेवक हूँ तेरे चरणों का चेला हूँ में सब का सेवक हूँ तेरे चरणों का चेला हूँ ए नात भुलाना मुझे इस जग में अकेला हूँ मेरे दर्खा विखारी हूँ मेरे दोस मिता देना अब तक ही जो निवाया है अब तक ही जो निवाया है आगे भी दिवा देना गुरु देव दया करके मुझे को अपनाने आ झाल थो तो निवाया हूँ आगे भी अब तक जो निवाया है आगे भी निवा देना घुरु देव दया करके मुझे को अपना लेना घुरु देए घुरु देए आदिनन्त कुमारा तुमे सदानमनमारा बोल सत्त गुरुदेव की जय हो और सुमिरूपवन कुमार बल बुदि विद्या दे हु मोही हर हु कले शिविकार हु जय हनुमान ग्यान गोने सागर जय कपीशति हु लोक हु जागर राम दूति अतूलित वल दामा अंजन पूत्र पवन सुत नामा महावीर विकिरम बजरंगी कुमति निवार सुमति के संगी कंचन वरन विराज सुवेशा कानन कुंडल कुंचित केशा सात वाजरी ओर दजा विराज कान मूझ आरे संकर तुवन के सिरी नंदन तेज पतात महा जगरंदन भी द्यावान गुनियती स्वातुर राम काजिकरी बेको आतुर पवुचरित्र सुनी बेको रसिया साम लखन से तामन वसिया कुझ सुख्वरूंग धरी असुर सा रज समारे आई सजीरन लखन जी आए सी रगुवीर अरसि उरे लाए रगुपति की ने वाहूति बढाए तुम मम प्रीय भरती समभा सहस बदन तुम्रो यस गावे अस कही सी पति कंठ लगावे सनकादिग व्रमा दि मुनीसा नारद सारद सही तही सा यम कुबेर दिग पाल जाते कभी खो भी दी कही सके कहाते तुम उपकार सुगी वह की ना राम मिलाय राज पद दीना तुम रूमत्र वीवी सन माना लंके सर्भय सब जग जाना जुग सहस्त्रियो जन परिवानू लीलो ताही मदुरी फल जानू प्रभु मूद्र का मेली मुक्त माही जल दिला दे गए अच्छी रजिना बुर्गम काज जगत के जेते सुगमानुग्र कुम्रेते ते राम दुवारे तुम रखिवारे ओ दन आया दिनुपे सारे सब सुक लहे तुमारी सरिना तुम रख्षकी का मूंको डरिना आपन ते जिसमारो आपे नो लोक हाथ देका घूंचुति साच्निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुणावे नासे दोग हरे सब पीरा गोच चपत निरंतर हनुमत वीरा संकट ते हनुमान छुडावे मन कम वचन ज्यान जोलावे सब पर रामत पस्वी राजा इनके काज सकले और मनोरत जो पईलावे दोई अमित जी मन फल पावे चारो जुग पर ताप तुमारा ए पर जीद जगत उजिया सादू संत के तुम रखवारे असुर निकंदन राम दुलारे अश्ट सिधीनम निदि के दाता असवर दीन जान की वाता रामर सायन तुमरे पासा सदा रहो रगू पति के दा कुमरो भजन राम को कावे अवे संत काल रगुवर पुरिजाई जहा जहन मैं हरी पठ कहाई और देमता चीत नदर रही हनुमत से सर्व सुख करे संकट कटे मिटे सब फीरा जो सुमिरे हनुमत वल वीरा जय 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 हनुमान गुसाई कृपा करो गुरु देव की नाए जो सत्वार पाठ कर कोई छूट ही बंदी महा सुक होई जो यपडे हनुमान चाली सा ओ यसी दिसाखी घोरी सा तुल सी लास सदा हरी छेरा की जे नात दर मह देरा पवन तने संकट हरने मंगल मूरति रूप राम लखन सिता सहित दैवसो सुर्भू शी आवर जाम चंद्र जी कीजे पवन सुत हनुमान जी कीजे व्रिंदावन क्रेष्ण बलो जी कीजे गुरु चरिनार बिंद कीजे पने पने वादगिता गुरुदेव कीजे आई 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 स्री गने साध्या प्यों प्रामा स्री सारस्वते यों नमा स्री गुरु चरना कमने यों नमा कस्तुरी तिलकं ललाट भटली वक्षस्तले कोस्तवं नासा ग्रहे वरमोक्तिकं करतलेर वेनूं करी कंकनां सरवांगे हरिचंदनं सुललितं कंठे च्यमक्तावली गौपस्त्री परिवेष्टतों विजेते स्री गौपल चूदामनी क्रेष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय च नंदगोपकुमाराय श्री गौविंदाय नमों नमा श्री गौविंदाय नमों नमा या कुंदें तुषाहर दवलाय या सुब्रवास्वरता या विणा वर्दमंडित करार या श्वेत पदमाचना या ब्रह्मांचत संकर प्रवर्त्य देविसदा बंडिता श्रामं पातो सरश्वती भगवती निसेस जांडिय प्वाँ नारायनं नमस्कृत्यन नरंचिवे नरोतमं देविंग सरश्वतिं व्यासं ततों जयमुदरी यते आतुलित बलदहमं स्वर्न смотреть चला बडेयम दनो जेवनि ख्रशानम ज्ञानِ नमान अग्रगान्ःम सकल गुन निदानम् वान रानम अधीशं रगुपत्ति प्रियभक्तं वात जातंनाम जात जातंनामな में वात जातंनाम जातंनाम जात जातंनाम जातंनामा में यंप्रवजंत्मनुपेतं पेतकृत्यन देपायनं विरकात्रयाजुवावन् पुत्रेतितनमेत्अं थर्वबिनेदु स्तंसर्व भूतर्दयं मुनिमाणतोष्मी मुनि मान तो श्मी मुनि मान तो श्मी पॉली स्री चार वजा नात की जै बॉली स्री क्रश्न चंद्र वगवान की जै बॉली स्री संकर वगवान की जै बॉली स्री अनुमान जी महाराज की जै बॉली स्री चावंड महाराणी की जै बोलिश्री सनातन धर्म कीज़े बोलिश्री स्रीमत भागवत महापुरान कीज़े दौ माता कीज़े भारत माता कीज़े बस्ती नगर कीज़े भगता और भगवान कीज़े माता पिता गुरुदेव कीज़े सनातन धर्म कीज़े परम्तिता जगत गुरु संकराचार जी महराज कीज़े संभुगिरी जी महराज कीज़े बद्री गिरी जी महराज कीज़े दन गिरी जी महराज कीज़े गुलाब गिरी जी महराज कीज़े बद्री जी महराज कीज़े